अगर कुछ चैटपट ऐसा और टेस्टी खाने का मनो तो चांट से बेटर कुछ नहीं होता अगर उसमें वह चांट पोस्टी को साथी है तो और भी अच्छा है इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज मैं आप लोगों के साथ जो रेसिपी शेयर करें हूं वह बहुत ही स्टाइब स्टाइब अथे शेयर करें की चांट एक के सबस्केर आप बने नलस, और रिखते हैं आज मैं अप लोगों के साथ स्टाइब मोस्टी कैसा प्राइब कर दके भी याजियोल्भी चैट परिव काले लाट अट मुग customer चैट आप यासी एवालित काले डी रिखते ह नाले उससे हमारी जो चांट बनेगी ज्यादा अच्छी बनेगी सबसे पर्ले चनों को चिसे साफ कर लिया है क्योंकि इसमें कई वर बहुत सारी मिटी वगर आती है और उसके बाद हम इसे पूरी रात के लिए भीगो देंगे ओवर नाइट चने भीगने के बाद में चनों क साइस पहले से काफी बढ़ा हो जाता है उसके बाद बारिये प्रेशे कुक करने की उसके लिए प्रेशे कुक लिया और उसमें चनों को ढाल देंगे और इसे दो तीन पानी से बिगोते समय ही बहुत अच्छी से वाश कर ले साथी चनों में डाल देंगे 1 एर्थ सोड़ा डाले से चने बहुत जल्दी पक जाते हैं वरना चनों को पकने में बहुत जादा समय लगता है और साथी डाल देंगे जल्दी पकाने के लिए और अंदर तक अच्छा नमकीन टेस चला जाए उसके लिए हाफ टीस्पून जितना नमक मिक्स कर देंगे इसके बाद प्रेशर कुकल का ढखा देंगे और करीब 4 सीठी आने तक हाई से पकने देंगे चनों में एक एक करके 4 सीठी आए और उसके बाद प्रेशर भी अच्छे से निकल चुका है बस अब हम चनों को खोल लेते हैं एक बार चनों को चेक जरूर कर लें क्योंकि अगर चने उबलत पानी में हम डालेंगे 1 गुषे हाफ टीस्पून जतना आल्का नमक काना नमक की बिन चांट मेंल दोखनी नहीं मेली तना इस शयएए काफी बारी लति हो और पाल वी जगा ईजरिशन ये अबना जैने को जुके हर farmers के आघेतों अब करकाई जुकर वाएं गार्प॥ जबना जाए गार हें पारी मिर्च पाउड़र पर पर चंप से नमक nossa पाउड》 यह बढ़ी समारा मसाला बन कर तयार हो गया है और एक अलग तरीकिसे चने बनाने के लिए मैंने गैस अनकर उसके पर एक कढ़ाई रख दिया है और हम चनो को एक बटरी टेस्ट देंगे उसके लिए मैंने करीब 1 टिबल स्पून जितना बटर ले लिया है बटर हलका सा मैल द देंगे एक तो बटर काटेस्ट ऊपर से यह अमेजिंग मसाले काटेस्ट बहुत ही बढ़ी हा चनी बन कर तयार होंगे और इससे सिर्फ 30 से 40 से किंड तरीकिसे बून लेंगे मसाला हलका सा भून चुका है और जो चनी बाल के रिकिते बो डाल दीते हैं हाई फ्लेम पर हम चनो को करीब 2 मिनिट तक ऐसे ही भून लेंगे मसाले में अच्छी से चनो को चलाया और चनो पे मसाली अच्छी से कोट हो चुका है बस अब गैस का फ्लेम आफ क्रदेंगे क्योंकि हमारे चनी बिंकर तयार हो चुके गैस का फ्लिम आफ करने के बाद में हम इसमें डालेंगे आलू अगर आप डाइट कॉंशिस हैं या आपको आलू पसंद नहीं है तो आप इसकिप कर सकते हैं परिंतु चैने हो या मट्रा हो उसमें आलू का टेस्स बहुत अच्छा लगता है और इसे भी मिक्स करनेंगे मैंने चैनों में जो आलू डाला है वो पूरी तरह से उबला हुआ है इसमें में कच्छा आलू नहीं डालना है क्योंकि बना वो पक नहीं पाएगा और इन चिट पटे चैनों को अब हम चांट बनाएंगे और उसके लिए मैंने लिया है यह एकनम बहुत बारी कटी हुई प् यह भी डाल देते हैं एक इंच अद्रक का टूड़ा जिसे दो लिया है चील लिया है और उसके बाद बहुत ही बादिक उसे काटा है अगर आपके पास अद्रक के जूलियंस है तो आप इसमें वह भी डाल सकते हैं और यह लिए है एक हरी मिर्च एकदम बारी कटी हुई साथी इसके टेस्ट को बहुत जादा बढ़ाने के लिए हम डलने मलें इसमें कुछ अनार के दाने अनार का हलका मीटा तेस्ट चांट में बहुत ही अचा लगीगा और थोड़ा सा हरा दिन्या उपर डाल देते हैं और बस इसे मिक्स कर लेंगे बहुत ही टेस्टी और आप लोगों को पसंद आई होगी अगर अच्छी लगी हो तो अपने कमेंट जरूर करें कमेंट बॉक्स आप लोगों के कमेंट का इंतिजार कर रहा है वीडियो को लाइक कर दें फ्रैंड कर दें चैनल को सब्सक्राइब करने और साथी बैल आइकन को पास करना बिल्कुल बिना बूले, थैंक यू